आमूमन आपने दिल को धड़कते हुए सुना होगा, लेकिन आपने कभी दिल को धड़कते हुए देखा नहीं होगा। हाँ, ऑपरेशन थिएटर्स में डॉक्टरों ने ज़रूर दिल को धड़कते हुए देखा होगा, लेकिन अगर आम आदमी की बात की जाए तो किसी भी आम इंसान ने शायद ही दिल को सामने से धड़कता हुआ देखा होगा। आज की इस वीडियो में हम आपको उस बच्ची के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका दिल आप साफ साफ धड़कता हुआ देख सकते हैं। इस बच्ची का दिल केवल स्किन की एक पतली सी परत के पीछे ही छिपा हुआ है। जिस बच्ची की हम बात कर रहे हैं वो मूल रूप से रूस की रहने वाली है और फिलहाल ये बच्ची अपनी माँ के साथ अमेरिका के फ्लोरिडा में रहती है। जब इस बच्ची का जन्म हुआ था तो उसी समय से इस बच्ची का दिल छाती और पेट के बीचों बीच धड़कता हुआ नजर आया। दरअसल इस बच्ची का दिल माँ के गर्भ से ही इस तरह से बाहर की ओर निकला हुआ था। माँ के गर्भ से ही बच्ची की मांसपेशियां और पसलियां गलत तरीके से विकसित हो गई। जब गर्भ में पल रही virsaviya की कंडीशन के बारे में डॉक्टरों को पता चला तो उन्होंने virsaviya की माँ को अबॉर्शन कराने की सलाह दी और कहा कि या तो ये बच्ची मृत पैदा होगी या फिर कुछ समय बाद ये बच्ची मर जाएगी। लेकिन virsaviya की माँ ने अपने गर्भ में पल रही virsaviya को रखने का निर्णय लिया और आज virsaviya पूरे 12 साल की हो चुकी हैं और बिल्कुल स्वस्थ हैं। दरअसल virsaviya को जन्म से ही एक दुर्लभ बीमारी थी जिसका नाम था पेंटोलॉजी ऑफ कैंट्रेल। ये बीमारी 10 लाख बच्चों में से किसी एक को ही होती है। virsaviya ज़्यादा ठंडे इलाके में नहीं रह पाती हैं, जिसके बाद virsaviya की मां उनके साथ अमेरिका के फ्लोरिडा में शिफ्ट हो गई। virsaviya की मां का फ्लोरिडा में शिफ्ट होने का एक कारण virsaviya को ठीक करना भी था, ताकि फ्लोरिडा जाकर virsaviya को एक बेहतर इलाज मिल सके। virsaviya की मां ने virsaviya को कई अस्पतालों में दिखाया, उनकी सर्जरी कराने की भी सोची, लेकिन सभी डॉक्टर्स ने virsaviya की सर्जरी करने से इनकार कर दिया, क्योंकि इसमें virsaviya की जान भी जा सकती थी। 12 साल की virsaviya स्कूल जाती हैं, उनके कई फ्रेंड्स भी हैं, लेकिन एक यूट्यूब चैनल को इंटरव्यू देते समय virsaviya बताती हैं कि मेरी इस हालत को लेकर कई बच्चे मुझे चिढ़ाते हैं और इसे मेरे अगेंस्ट इस्तेमाल करते हैं। जैसे बाकी बच्चे भाग सकते हैं, मैं भाग नहीं सकती, एक्सरसाइज नहीं कर पाती, कूद नहीं पाती, लेकिन फिर भी मैं एक नॉर्मल लाइफ जी रही हूँ। virsaviya का कहना है कि उन्हें किसी भी प्रकार का कोई भी दर्द महसूस नहीं होता, बस उन्हें अपना थोड़ा ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है ताकि कोई भी चीज़ उनके हाथ पर आकर ना लगे। वहीं वो ज़्यादा खेल कूद भी नहीं पाती, क्योंकि ऐसा करने से उनके शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है। virsaviya एक जिंदा दिल बच्ची हैं जो अपनी उम्र के मुताबिक बेहद स्ट्रांग है। उन्हें पेंटिंग करना बहुत पसंद है और साथ ही गानों में झूमना भी पसंद है। हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि virsaviya जल्द से जल्द ठीक हो जाएं और वो बाकी बच्चों की तरह ही खेल कूद पाएं।